नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
28 जुलाई से Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र। Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र 28 जुलाई से 5 अगस्त तक आहूत करने की तैयारी चल रही है। कैबिनेट से पास होने के बाद राज्यपाल से इस पर अंतिम मंजूरी मिलेगी, जिसके बाद सदन आहूत करने की अधिसूचना जारी होगी। बता दें, Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र 28 जुलाई से 5 अगस्त तक आहूत होने की संभावना है। जानकारी के मुताबिक इस दौरान छह दिन का कार्य दिवस रहेगा। संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने बताया है कि मानसून सत्र आहूत करने के लिए कैबिनेट में प्रस्ताव भेजा जा रहा है, जहां स्वीकृति मिलने के बाद नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। गौरतलब है कि पंचम Jharkhand विधानसभा का पिछले वर्ष मानसून सत्र 29 जुलाई से 4 अगस्त तक आयोजित किया गया था। मानसून सत्र के दौरान प्रश्नकाल के अलावा कई विधेयक सदन में पेश किए जाएंगे। सदन को शांतिपूर्ण और सुचारू रूप से चलाने के लिए स्पीकर रविंद्रनाथ महतो सत्र शुरू होने से दो दिन पहले उच्च स्तरीय बैठक कर आवश्यक निर्देश देंगे। पंचायत स्तर पर मिलेगी दवाएं, 500 से ज़्यादा आवेदन स्वीकृत। अब Jharkhand में पंचायत स्तर पर दवाएं मिलेंगी। ग्रामीण स्तर पर दवा दुकान के लिए 500 से ज़्यादा आवेदन स्वीकृत किए गए हैं। सरकार की इस पहल से रोजगार के साथ स्वास्थ्य सेवा का रास्ता भी खोला जा रहा है। आदिवासी बहुल Jharkhand के ग्रामीण इलाकों में स्वास्थ्य सेवा को और मजबूत बनाने के लिए काम शुरू कर दिया गया है। अब सुदूर पहाड़ी और जंगल में बसे ग्रामीणों को मामूली बीमारी से जुड़ी दवाओं के लिए तरसना नहीं पड़ेगा। अब उनके पंचायत में ही दवाएं मिल सकेंगी। मामूली बीमारी के गंभीर बीमारी में तब्दील होने की नौबत ही नहीं आएगी। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की पहल पर पंचायत स्तर पर दवा दुकान खोलने की कवायद शुरू कर दी गई है। अब तक पूरे राज्य में दवा दुकान के लिए 543 आवेदन स्वीकृत किए गए। बता दें, इस पहल को सबसे ज़्यादा देवघर जिला में रिस्पांस मिल रहा है। ग्राम पंचायत स्तर पर दवा दुकान खोलने के लिए अब तक कुल पंद्रह सौ तिरानवे आवेदन मिले हैं, जबकि पलामू से पचासी और हजारीबाग और बोकारो से पचहत्तर पचहत्तर आवेदन मिले हैं। Jharkhand कांग्रेस में भी आदिवासी नेता को अध्यक्ष बनाने की मांग। लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर सभी राजनीतिक दल अपने अपने चुनावी फायदे के हिसाब से मोहरा तैयार करने में लगे हैं। इसी कड़ी में Jharkhand में भारतीय जनता पार्टी की कमान बाबूलाल मरांडी को सौंपी गई। भाजपा के इस फैसले के बाद कांग्रेस के अंदर से भी प्रदेश नेतृत्व की कमान किसी आदिवासी नेता को सौंपने की मांग उठने लगी है। राज्य के पूर्व मंत्री और कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की ने इसकी मांग की है। बंधु तिर्की ने अगला लोकसभा चुनाव किसी आदिवासी नेता के नेतृत्व में ही लड़ने की बात पर जोर देते हुए कहा है कि पार्टी नेतृत्व को यह समझना होगा कि प्रदेश के लोगों की भावनाएं क्या है। उन्होंने कहा है कि Jharkhand को एक आदिवासी प्रदेश के रूप में माना जाता है और प्रायः सभी बड़ी पार्टियां आदिवासी को केंद्र में रखकर ही कोई फैसला लेती है। इन तमाम चीज़ों को ध्यान में रखकर निश्चित रूप से किसी आदिवासी नेता के नेतृत्व में ही कांग्रेस को चुनाव में जाना चाहिए।
मानहानि मामले में राहुल गांधी की सजा बहाल रखने के फैसले से कांग्रेस नाराज। मोदी सरनेम वाले मामले में गुजरात उच्च न्यायालय द्वारा राहुल गांधी को दी गई निचली अदालत की सजा बहाल रखने के फैसले के खिलाफ Ranchi में Jharkhand कांग्रेस ने भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ आक्रोश मार्च निकाला। बारिश के बीच कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर के नेतृत्व में निकाले गए इस आक्रोश मार्च में कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम, वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव, स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता, कृषि मंत्री बादल पत्रलेख सहित अन्य नेता भी थे। Jharkhand कांग्रेस के अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि उनके नेता राहुल गांधी ने जिस तरह से महंगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार और देश की लचर आर्थिक स्थिति के खिलाफ राहुल गांधी ने आवाज़ बुलंद की है, उससे भाजपा के नेता घबराए हुए हैं। कांग्रेस विधायक और एआईसीसी की सचिव दीपिका पांडे सिंह ने कहा है कि नरेंद्र मोदी राहुल गांधी से डरे हुए हैं, इसलिए उनकी आवाज़ को दबाने की हर संभव कोशिश की जा रही है। धनबाद में सामान्य से पचहत्तर प्रतिशत कम हुई बारिश, चिंता में किसान। धनबाद में कम बारिश ने धान की खेती करने वाले किसानों की चिंता बढ़ा दी है। जिले में अब तक सामान्य से पचहत्तर प्रतिशत कम बारिश हुई है। खेतों में धान का बिचड़ा तैयार करने के लिए डाले गए बीज सूखने लगे हैं। कृषि विभाग का कहना है कि अगले एक हफ्ते तक बारिश नहीं हुई तो स्थिति चिंताजनक हो सकती है। बता दें, जिले में अड़तीस हजार हेक्टेयर जमीन में धान की खेती होती है। खेतों में बिचड़ा डालने का काम पंद्रह जुलाई के बाद शुरू होता है, लेकिन इससे पहले बीज डालकर बिचड़ा तैयार किया जाता है। कुछ जगहों पर बिचड़ा सूखने भी लगा है। धनबाद में अब तक चौंसठ पॉइंट चार मिलीमीटर बारिश हुई है, जबकि 260 मिलीमीटर बारिश होनी चाहिए थी। Jharkhand के गढ़वा जिले में गांव की दो लड़कियों ने एक ही दिन दी जान। Jharkhand के गढ़वा जिले में एक ही गांव की दो नाबालिग लड़कियों ने जान दे दी। मृतकों की पहचान तेरह वर्षीय गीता और सोलह वर्षीय रुचि के रूप में की गई। गीता का शव घर में ही मिला, वहीं रुचि का शव उसके घर से आधा किलोमीटर दूर जंगल में पेड़ से लटकता हुआ मिला। बता दें, यह मामला गढ़वा जिले के रांका थाना क्षेत्र अंतर्गत चुटिया पंचायत स्थित गांव का है। पहली घटना में चुटिया के पश्चिमवारा टोला निवासी सुकुल मांझी की तेरह वर्षीय बेटी गीता कुमारी ने अपने ही घर में खुद को कमरे में बंद कर और वहीं दूसरी घटना में ग्यारहवीं की छात्रा रूबी कुमारी ने अपने घर से तकरीबन आधा किलोमीटर दूरी पर स्थित दुपट्टे के सहारा से आत्महत्या कर ली है। सरायकेला खरसावां में 100 बेड के हॉस्टल के साथ महिला फुटबॉल ट्रेनिंग सेंटर की जल्द होगी शुरुआत। खेलकूद एवं युवा कार्य निदेशालय के निदेशक रोजनी लकड़ा शुक्रवार को सरायकेला के दुगनी आर्चरी अकादमी एवं खरसावां के आवासीय फुटबॉल प्रशिक्षण केंद्र का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने खिलाड़ियों को सरकार की ओर से उपलब्ध कराए जा रहे सुविधाओं को जानकारी दी, साथ ही बेहतर खेल का प्रदर्शन करने के प्रति प्रोत्साहित किया। डायरेक्टर सरोजनी लकड़ा ने बताया है कि उनके इस दौरे का उद्देश्य प्रत्येक केंद्र में जाकर खिलाड़ियों से सीधा संवाद कर उनकी समस्याओं को जानना तथा उन समस्याओं को जल्द समाधान करना है। उन्होंने खासकर फुटबॉल प्रशिक्षण केंद्र की व्यवस्था की सराहना की, कहा कि अभाव के बावजूद इस केंद्र के खिलाड़ी न केवल सक्रिय हैं बल्कि केंद्र का नाम रोशन भी कर रहे हैं।
चतरा में पुलिस और टीएसपीसी उग्रवादियों के बीच मुठभेड़। Jharkhand के चतरा जिले के कुंदा थाना क्षेत्र के अनगढ़ा जंगल में Jharkhand जगुआर और टीएसपीसी के बीच भीषण मुठभेड़ हुई। हालांकि दोनों ओर से किसी को कोई क्षति नहीं हुई है। मुठभेड़ के बाद पुलिस ने भारी मात्रा में हथियार, कारतूस एवं अन्य सामान बरामद किया है। पुलिस अधीक्षक राकेश रंजन ने बताया कि तृतीय सम्मेलन प्रस्तुति कमेटी के रीजनल कमांडर एवं दुर्दत्ता उग्रवादी पंद्रह लाख का इनामी आक्रामक गांझू उर्फ आक्रामक उर्फ रविंद्र गांझू के दस्ते के साथ मुठभेड़ हुई है। इसके बाद सर्च अभियान चलाया गया, जिसमें एक विदेशी पिस्टल, 25 कारतूस, दो मैगजीन, तीन कीपैड मोबाइल और दैनिक उपयोग का अन्य सामग्री बरामद हुए हैं। Jharkhand में भी ज्योति मौर्य जैसा केस। यूपी के ज्योति मौर्य का मामला अभी ठंडा भी नहीं पड़ा है कि साहेबगंज जिले के बोरियो प्रखंड क्षेत्र से ऐसा ही मामला सामने आया है, जहां पति अपनी पत्नी की बरामदगी के लिए दर दर की ठोकरें खा रहा है। थाने में आवेदन लेकर न्याय की गुहार लगा रहा है। पति का कहना है कि उसने कर्ज लेकर अपनी पत्नी को पढ़ाया, एएनएम बनाया और अब पत्नी उसके साथ धोखेबाजी कर बेटे सहित लापता हो गई। गुरुवार को पत्नी की सकुशल बरामदगी को लेकर गुहार लगाने एसडीपीओ राजेंद्र दुबे के कार्यालय में पहुंचा। उन्होंने बताया कि 2008 में शादी की थी, उसे एक 10 वर्ष का पुत्र भी है। सरकार के लेटर के इंतजार में Jharkhand के विश्वविद्यालय। Jharkhand के विश्वविद्यालयों ने इंटर की पढ़ाई को लेकर कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है। बीते दिनों मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने डिग्री कॉलेज में इंटर की पढ़ाई फिर से शुरू करने की बात कही थी। विभाग या सरकार की ओर से अब तक कोई नोटिस नहीं आया है जिससे डिग्री कॉलेज में फिर से इंटर की पढ़ाई शुरू की जा सके। मालूम हो कि नई शिक्षा नीति के तहत डिग्री कॉलेज से इंटरमीडिएट की पढ़ाई को खत्म कर दिया गया है, जिसके बाद विरोध किया गया। सूत्रों ने बताया कि इंटर की पढ़ाई के लिए सुबह साढ़े दस बजे से चार बजे तक का समय सरकार निर्धारण करना चाहती है, जो विश्वविद्यालय में इस समय पर कक्षा लेना संभव नहीं है।